हेलो एवरीवन, तो JPSC PRELIMS PAPER 1 के सेक्शन एच में जो अपना साथ था वो यहीं तक था। आज इस वीडियो को कंक्लूड कर देता हूँ मैं, है ना। लगभग एक दशक से ये वीडियो पेंडिंग था। काफ़ी लोग अब तक रिक्वेस्ट कर चुके थे कि United Nations and other international agencies का पार्ट टू कहाँ है, तो इसको आज देख लेते हैं पार्ट टू में क्या कुछ है। और दूसरी बात कि सेक्शन एच के ऊपर अब बस एक वीडियो और आएगा, वो होगा सेक्शन एच का टेस्ट। हंड्रेड क्वेश्चंस होगा उसमें, स्टैटिक भी होगा और करंट अफेयर्स भी होगा। ओके, तो करंट अफेयर्स हो या फिर ये सेक्शन एच का पोर्शन हो, एग्ज़ाम से पहले एक बार ज़रूर रिवाइज़ कर लीजिएगा। पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है सेक्शन एच के नाम से, पूरा जा करके आप उसको एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है, आपका बहुत बेनिफिट होगा। और इसमें तो मैंने करंट अफेयर्स कवर कराया ही पढ़ाते वक्त, और साथ में जो करंट अफेयर्स छूटा होगा वो करंट अफेयर्स का जो मैं मंथली डालता हूँ उसमें कवर कराया हुआ है। जो उसमें भी छूटा वो मैंने आपको टेस्ट में कवर कराया करंट अफेयर्स का, ठीक है। तो एक तरह से आप कह सकते हैं ये होलसम आपका दो सेक्शन जो है करंट अफेयर्स और प्लस सेक्शन एच, पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन दोनों में, तो लगभग तीस क्वेश्चन का जो है कंप्लीट सॉल्यूशन है। यहाँ पर करंट अफेयर्स का भी प्लेलिस्ट बना हुआ है, सेक्शन एच का भी प्लेलिस्ट बना हुआ है। अगर आप इतना फॉलो कर लिए और प्लस जो मैंने टेस्ट आपको दूंगा सेक्शन एच के ऊपर और करंट अफेयर्स के ऊपर ऑलरेडी मैं दिया हूँ एक टेस्ट, एक टेस्ट और उस पर लूँगा, ठीक है। इतना कुछ अगर आप फॉलो करते हैं तो मुझे लगता है कि ईजी मीडियम लेवल के जो भी क्वेश्चन होंगे वो आपसे छूटने वाले नहीं हैं, ठीक है। बाकी टफ क्वेश्चन का तो आपको मैंने बताया ही है कंसेप्ट, उसके लिए तैयारी नहीं किया जाता है, है ना। तो अच्छे से इसको एक बार रिवाइज़ कर लेंगे। फिलहाल आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और इसको कंप्लीट करते हैं जल्दी से। तो क्वेश्चंस के थ्रू ही देखेंगे जैसे देख रहे थे पहले। नोबेल पीस प्राइज़ के बारे में पहला क्वेश्चन है, अब तक आप लोग जान गए होंगे, एक हज़ार बार करंट अफेयर्स में डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट है इसलिए बार बार मैं दे दे रहा हूँ इसको। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया है दो हज़ार बीस में नोबेल पुरस्कार। इंडिया का एसडीआई का रैंक, अगेन ये भी करंट अफेयर्स में पढ़ा हम लोगों ने, टेस्ट में भी देखा, ठीक है, बिल्कुल रट लीजिए, ये मतलब फेवरेट है पब्लिक सर्विस कमीशन का, ठीक है। इंडिया का एसडीआई में रैंक है एक सौ इकतीस, वन थर्टी वन, ठीक है, दो हज़ार बीस के ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट के मुताबिक। क्वेश्चन नंबर थ्री है, UN treaty on prohibition of nuclear weapons, कौन इसका सदस्य नहीं है? ओके, तो आपका ऑप्शन है इंडिया, पाकिस्तान, इजराइल या फिर ऑल ऑफ the above. किसका करेक्ट आंसर हो जाएगा? All of the above. P five nations जो हैं, ठीक है, सिक्योरिटी काउंसिल के जो परमानेंट मेंबर्स है पांच, US, UK, France, Russia, China, वो और प्लस ये तीन कंट्रीज़, ये लोग जो हैं इस ट्रेटी के फेवर में नहीं है, ठीक है। इसको दो हज़ार सत्रह में अडॉप्ट किया गया था, दो हज़ार इक्कीस में ये आपको इन्फोर्स हो गया है इस साल। तो ये काफ़ी करंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है आपको।
क्वेश्चन नंबर फोर है, which organisation brings out emission gap report and global environment outlook. Very very important, अक्सर पूछा जाता है कि फलाना रिपोर्ट कौन सा ऑर्गेनाइजेशन निकालता है, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम निकालता है एमिशन गैप रिपोर्ट और global environment outlook. Current affairs के टेस्ट में हम लोगों ने देखा लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट, वो कौन निकालता था? डब्ल्यू डब्ल्यू एफ। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको भी याद रखिएगा। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ निकालता है living planet report. Question number five देखते हैं, एटम्स फॉर पीस के नाम से किस ऑर्गेनाइजेशन को जाना जाता है, ये पूछा जा रहा है आपसे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा I A E A, international atomic energy agency. International atomic energy agency को एटम्स फॉर पीस नाम से भी जाना जाता है। Okay, first African as well as first women director general of W T O, very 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 important, ठीक है, फर्स्ट है वो भी इतने महत्वपूर्ण पोस्ट पर, तो याद रखिएगा बिल्कुल इसको, ठीक है। इसका प्रोनाउंसिएशन थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, एंगोजी ओकोंजो इविएला, ठीक है, एंगोजी ओकोंजो इविएला जो है फर्स्ट अफ्रीकन है as well as first women director general of W T O. India इनमें से किसका सदस्य नहीं है? एनएसजी का यानी न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप का, वासेनार अरेंजमेंट का, एमटीसीआर यानी मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम, या फिर ऑस्ट्रेलिया ग्रुप का। करेक्ट आंसर होगा एनएसजी, न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप का भारत जो है मेंबर नहीं है। क्वेश्चन नंबर एट है, which of the following organisations brings out the world migration report. तो वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट जो है IOM, international organisation for migration के द्वारा निकाला जाता है, और इंडियन माइग्रेंट्स का जो जनसंख्या है वो दुनिया में सबसे ज़्यादा है। ये कौन बोल रहा है? वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट 2020 के अनुसार इंडियन माइग्रेंट्स जो है दुनिया में सबसे ज़्यादा संख्या में मौजूद हैं। और वर्ल्ड माइग्रेशन रिपोर्ट कौन निकालता है? आईओएम, ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है ये भी। और इसका हेडक्वार्टर्स जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। स्टैटिक में एक हेडक्वार्टर्स भी पूछने का टेंडेंसी रहता है कई बार, तो इसीलिए कुछ इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस का एटलीस्ट याद रखेंगे। अस्ताना डिक्लेरेशन, अस्ताना घोषणा किस क्षेत्र से संबंधित है? हेल्थ से, ट्रेड से, बायोडाइवर्सिटी से, मरीन मरीन पोल्यूशन से। करेक्ट आंसर होगा स्वास्थ्य से, ठीक है। प्राइमरी हेल्थ केयर से संबंधित है। प्राइमरी हेल्थ केयर के ऊपर एक कॉन्फ्रेंस करवाया था डब्ल्यू एच ओ दो हज़ार अट्ठारह में, तो वहीं पर यह अस्ताना डिक्लेरेशन उसी से निकल कर आया है, ठीक है। ओके, ये कुछ इंपॉर्टेंट एजेंसीज है, चाहे वो इकोनॉमी के फील्ड में हो, जुडिशियल फील्ड में हो, मैरीटाइम फील्ड में हो, ठीक है। तो ये सब जो है इसको बस नज़र में रखना है। अभी इसमें से कुछ हम लोग डिस्कस भी कर लेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता देता हूँ, और आगे भी कई सारा एजेंसीज़ का मैं लिस्ट आपको दिखाऊंगा। एटलीस्ट बस ध्यान रखिएगा कि करंट अफेयर्स जब पढ़ते हैं तो उन पर खासा फोकस रखना है, क्योंकि वो उसके पूछने का प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, संभावना ज़्यादा है, क्योंकि आपको करंट अफेयर्स में भी पूछा जा सकता है, सेक्शन एच में भी पूछा जा सकता है, इसीलिए वैसा वाला जो करंट अफेयर्स होगा उस पर ज़्यादा फोकस रखेंगे। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक, पहले आर्थिक संगठन के बारे में बात कर लेते हैं। न्यू डेवलपमेंट बैंक से अगर स्टैटिक पूछता है तो दो चीज़ आपको पूछा जाएगा। पहला कि ये किस संस्था का इनिशिएटिव है, तो ब्रिक्स का है, ठीक है, ब्रिक्स का इनिशिएटिव है, याद रखेंगे। और इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है? संघाई में। ये दो पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एशियन डेवलपमेंट बैंक का अगर बात किया जाए तो इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट बात, इसका हेडक्वार्टर्स याद रखिएगा, वो मनीला फिलीपींस में है, ठीक है। स्टैटिक पोर्शन में वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में। दूसरा कि ये केयर्स नाम का इनिशिएटिव चलाया था कोविड नाइन्टीन के संदर्भ में, ठीक है, उसका फुल फॉर्म था COVID nineteen active response and expenditure support. तो ये वाला जो है एशियन डेवलपमेंट बैंक का इनिशिएटिव था, ये भी याद रखेंगे। Asian infrastructure and investment bank का अगर बात किया जाए तो इसका हेडक्वार्टर याद रखिएगा बीजिंग में है, ठीक है। और जिन लिकन इसके दोबारा प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं, करंट अफेयर्स है, में भी पूछा जा सकता है। तो इन तीनों बैंक्स के बारे में जो ऑर्गेनाइजेशन है, आर्थिक संगठन है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो मैंने आपको बताया है यहाँ पर, ठीक है, ध्यान रखेंगे। जुडिशियल ऑर्गेनाइजेशन, न्यायिक संगठन का अगर बात किया जाए तो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जो है, इससे संबंधित दो सवाल आपसे पूछा जा सकता है, हेडक्वार्टर्स कहाँ है, ठीक है, या फिर ऐसे पूछ सकता है कि रोम स्टैट्यूट से कौन सा ऑर्गेनाइजेशन का गठन हुआ है। तो याद रखेंगे इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ये जो है रोम स्टैट्यूट से बना हुआ है, ठीक है, और हेडक्वार्टर कहाँ है? द हेग में, जो कि नीदरलैंड में है। Permanent court of arbitration, again इसका सिर्फ हेडक्वार्टर्स इंपॉर्टेंट है, द हेग अगेन नीदरलैंड्स। तो ये जो जितना कोर्ट कचहरी वाला ये दोनों है, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट और परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, दोनों जो है हेडक्वार्टर्स आपका द हेग नीदरलैंड्स में ही है। ओके, मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशंस का अगर बात किया जाए तो इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी है, इंटरनेशनल वेलिंग कमीशन है, इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन है। बहुत कम संभावना है कि इसका आपको हेडक्वार्टर्स वगैरह पूछा जाए, लेकिन आपके रेफरेंस के लिए यहाँ पर दे दिए हैं, एक बार अगर नज़र के सामने से गुजरा हुआ रहेगा तो मे बी याद आ जाएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं आपको ये भी साथ में बताता चल रहा हूँ। Okay, Indian Ocean Rim Association के बारे में एक पॉइंट ध्यान रखिएगा कि इसमें पाकिस्तान और म्यांमार जो है इसका मेंबर नहीं है। कुछ ऐसा करके अगर आपको क्वेश्चन दे देता है कि कौन सा इनमें से मेंबर नहीं है तो ध्यान रखेंगे पाकिस्तान और Myanmar Indian Ocean Rim Association का मेंबर नहीं है। हेडक्वार्टर कहाँ है आई ओ आर ए का? इबेन मॉरिशस, ठीक है। इंटरनेशनल व्हेलिंग कमीशन भी न्यूज़ में रहा था क्योंकि जापान उससे बाहर निकल गया है, उस एग्रीमेंट से या ट्रीटी जो भी है, तो मे भी इसके बारे में पूछा जा सकता है, मुझे ऐसा नहीं लगता है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इम्पिंगटन इंग्लैंड में है इसका हेडक्वार्टर्स और इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी का हेडक्वार्टर है किंगस्टन जमाइका में। Okay, Indian Ocean Rim Association most important है इस पेज में। दूसरा इंपॉर्टेंट एजेंसीज का बात किया जाए तो यहाँ पर पूरा लिस्ट है आपके सामने, nuclear suppliers group, Wassenaar arrangement, missile technology control regime, Australia group, ये सब जो है वेपन से रिलेटेड है। उसी तरह वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, फिर सी टी बी टी कन्वेंशन है, बुडापेस्ट कन्वेंशन है, ये एक हज़ार ऑर्गेनाइजेशंस है। पॉइंट मेरा बस ये है यहाँ पर, अभी इसमें से कुछ हम लोग डिस्कस भी करेंगे, बट आपको इसलिए ये लिस्ट दिखा रहा हूँ कि इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट जो एजेंसीज हैं, इंपॉर्टेंट जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको पहचानना सीखिए। करंट अफेयर्स आप लोग सब पढ़ते हैं, ठीक है। जैसे देखिए क्वाड है, यहाँ पर दिख रहा है, क्वाड से जो है आपको संभावना है क्वेश्चन पूछने का। ओके, बिम्स्टेक से आपको संभावना है, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन हुआ है पिछला साल, उससे संभावना है क्वेश्चन पूछने का। पॉइंट ये है, R C E P continues continuously news में रहता है, इंडिया जब से उसको छोड़ दिया, कितना मेंबर है आर सी ई पी का, है ना, वो पूछा जा सकता है, कौन कौन सा देश है वो पूछा जा सकता है आपसे, उससे संबंधित मतलब। तो ये सब जो है इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है। जी ट्वेंटी समिट हुआ है लास्ट ईयर, है ना। एफ ए टी एफ हमेशा न्यूज़ में आते रहता है, पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में चला गया करके। ओके, उसके अलावा आपका शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का हुआ है 2020 में। तो ये सब जो है आपको ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जानना चाहिए। और बाकी जो है ऐसे किसी के भी बारे में पूछ सकता है, ठीक है, ऑन ए बैड डे आपको कुछ भी दे सकता है वो। तो खैर तैयारी जैसा कि मैंने आपको समझाया है पहले, आ, उस चीज़ के लिए नहीं करना है, लेकिन जो ऑब्वियस सा है, जो ईजी वंस है, जो मीडियम वंस है, जो न्यूज़ में रहा है उसके बाद वो गलती हो जाए तो ये तो मतलब क्राइम ही होगा एक तरह से, है ना। तो वो गलती नहीं होना चाहिए आपका। तो उसी में से कुछ हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर टेंथ है कि कॉमनवेल्थ का मेंबर एक छोड़ दिया था, वापस ज्वाइन कर लिया है, वो कौन सा देश है? कॉमनवेल्थ में वो कंट्रीज़ हैं, मोस्टली वो कंट्रीज़ हैं जो कि पहले ब्रिटिश शासन में थे, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर होगा मालदीव्स, छोड़ा फिर ज्वाइन किया। ओके, मास्टर ट्रेटी, इससे कौन से ऑर्गेनाइजेशन का गठन हुआ है? ठीक है, मास्ट्रिच ट्रेटी भी कहते हैं, जैसे प्रोनाउंस कर लीजिए। तो मास्ट्रिच ट्रेटी से आपका गठन हुआ है यूरोपियन यूनियन का। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, नेटो का हेडक्वार्टर्स पूछा जा रहा है कहाँ है? ओके, तो ये है ब्रुसेल्स में, Brussels Belgium. Question number thirteen है कि जी सेवन का मेंबर कौन सा देश नहीं है? कनाडा, चाइना, इटली या फिर Germany. G seven most advanced economies जो है उसका समूह है, है ना, इसमें चाइना नहीं है, कनाडा, इटली और जर्मनी है, ठीक है। उसके अलावा जी सेवन में और कौन है? पहले ये जी एट हुआ करता था, फिर रसिया बाहर हो गया छः सात साल पहले, ठीक है, तो अभी जी सेवन हो गया है ये। ओके, इसमें फिर आपको जापान है एक, उसके अलावा यूएस, यूके, फ्रांस, वही नॉर्मल थ्री है ना, और उसके अलावा ये तीन, तो टोटल सात मेंबर है इसमें। एफ ए टी एफ का हेडक्वार्टर्स कहाँ है? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन्थ, तो ये है पेरिस में। ओ ई सी डी आगे हम लोग देखेंगे अभी, है ना, organisation for economic cooperation and development, उसका जो हेडक्वार्टर्स है ना वहीं पर एफ ए टी एफ का भी हेडक्वार्टर्स है, ठीक है, वहीं पर एक और ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर्स है, आगे के क्वेश्चन में हम लोग देखेंगे। गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का कौन इसमें से सदस्य नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ईरान। ईरान नहीं है उसका मेंबर। बहरीन है, कुवैत है, ओमान है, सऊदी अरबिया है, है ना, कतर है, यूएई है, ये छः नेशन जो है गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल का मेंबर है। ओके, इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है? रियाद, सऊदी अरबिया में। ओके, ओपेक का हेडक्वार्टर्स कहाँ है? Organisation of petroleum exporting countries, है ना, जो पेट्रोलियम एक्सपोर्ट करते हैं वैसे देश का एक समूह है। तो इसका हेडक्वार्टर्स है वियना में। वियना कहाँ है? ऑस्ट्रिया में। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, ओईसीडी का हेडक्वार्टर्स कहाँ है? तो अभी एफएटीएफ में हम लोग ऊपर देख लिए, पेरिस में है। तो ओईसीडी के ही हेडक्वार्टर्स में आपका एफएटीएफ का भी हेडक्वार्टर्स है और आईईए यानी कि इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, उसका भी हेडक्वार्टर्स ओईसीडी के ही सेक्रेटेरिएट में है, ठीक है। तो पेरिस में तीन इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस का हेडक्वार्टर, ओईसीडी, एफएटीएफ और आईईए। क्वेश्चन नंबर एटीन है, which of the following countries is not a member of SCO? ठीक है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का कौन सदस्य नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अफगानिस्तान इसका मेंबर नहीं है, ठीक है। अफगानिस्तान और तुर्कमेनिस्तान कंफ्यूज करने के लिए आपको यही दो नाम देगा, है ना, ध्यान रखिएगा। अफगानिस्तान और तुर्कमेनिस्तान ये दोनों मेंबर नहीं है एससीओ का। कजाकिस्तान है, तजिकिस्तान है, किर्गिस्तान है, इसके अलावा एक उज्बेकिस्तान है मेंबर, ठीक है। तो यही चार, कजाकिस्तान, तजिकिस्तान, किर्गिस्तान और उज्बेकिस्तान, और बाकी चार तो आसान है, रसिया, चाइना, इंडिया और पाकिस्तान, ठीक है। तो एससीओ के टोटल एट मेंबर्स हैं, आठ सदस्य हैं, Russia, China, India, Pakistan, Kazakhstan, Tajikistan, Kyrgyzstan और Uzbekistan. Not Turkmenistan, not Afghanistan. Question number nineteen है, अश्गाबत एग्रीमेंट ये किससे संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा transport, international transport and transit corridor जैसा है इसमें, ठीक है, प्रोविज़न है, तो अश्गाबत एग्रीमेंट जो है उसी से संबंधित है। Question number twenty, twelfth BRICS summit कहाँ होने वाला था? बाद में पोस्टपोन होकर ऑनलाइन हो गया आजकल तो हर चीज़ कोविड की वजह से, तो ये जो है आपको बताना है कहाँ होने वाला था। तो ये होने वाला था सेंट पीटर्सबर्ग में, ठीक है ना, सेंट पीटर्सबर्ग में होने वाला था, जो कि कहाँ है? रसिया में। Question number twenty one, which of the following countries is a member of BIMSTEC? BIMSTEC का सदस्य कौन है? थाईलैंड, कंबोडिया, लाओस या फिर मलेशिया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, थाईलैंड। बिम्स्टेक का भी मेंबर्स का नाम याद रखेंगे। छोटा छोटा जो ऑर्गेनाइजेशन होता है ना, जिसमें पाँच मेंबर है, सात मेंबर है, दस मेंबर, दस मेंबर तक का ऑर्गेनाइजेशन का नाम आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। उससे संबंधित आपको कौन मेंबर है या कौन मेंबर नहीं है, ऐसे करके आपको क्वेश्चन दिया हुआ रह सकता है। तो थाईलैंड है इसका मेंबर बिम्स्टेक का, है ना। थाईलैंड के अलावा कौन है? थाईलैंड के नॉर्थ में म्यांमार है मेंबर, इंडिया है, बांग्लादेश है, नेपाल और भूटान है, और एक श्रीलंका है। ओके, सात मेंबर है total. Question number twenty two, Mekong Ganga cooperation कौन सा देश जो है इसका सदस्य नहीं है? वियतनाम, इंडिया, चाइना या फिर म्यांमार?
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, चाइना इसका सदस्य नहीं है मेकोंग गंगा कोऑपरेशन का। क्वेश्चन नंबर 23 है, where is the secretariat of SAARC located? SAARC का सेक्रेटेरिएट काफ़ी पुराना और इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन था, ठीक है, अभी भी ऑर्गेनाइजेशन है पर शायद इम्पोर्टेंट नहीं है उतना अब। तो इसका हेडक्वार्टर्स है काठमांडू में, ठीक है, काठमांडू में सार्क का हेडक्वार्टर्स है। तो मेकोंग गंगा कोऑपरेशन में वियतनाम, इंडिया, म्यांमार तो है ही, उसके अलावा थाईलैंड, कंबोडिया और लाओस है, ठीक है। तो ये छः कंट्री मेकोंग गंगा कोऑपरेशन का हिस्सा है, याद रखिएगा। क्वाड का सदस्य पूछा जा रहा है आपको से क्वेश्चन नंबर 24 में, क्वाड का सदस्य कौन नहीं है? तो आसान है ये, यूके नहीं है, ठीक है, इंडिया, यूएसए, जापान है और उसके अलावा एक ऑस्ट्रेलिया है। क्वेश्चन नंबर 25 में बूडापेस्ट कन्वेंशन किससे संबंधित है वो पूछा जा रहा है। तो बूडापेस्ट कन्वेंशन जो है वो साइबर क्राइम से संबंधित है, ओके। तो ये था लास्ट क्वेश्चन। उसके अलावा देखिए बहुत सारा यूएन का फंड्स एंड प्रोग्राम्स है, उसके अलावा अदर एंटिटीज़ है, बॉडीज़ है यूएन का, कुछ रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशंस है। अनलेस एंड अनटिल कि उससे संबंधित कोई न्यूज़ नहीं है उसके ऊपर ज़्यादा आपको माथा पच्ची करने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा उसका हेडक्वार्टर्स वगैरह याद रखिए, कभी कभार पूछ देता है, ठीक है ना। जैसे देखिए United Nations Development Programme, United Nations Population Fund है ना, UNICEF, UNEP, UN Habitat, World Food Programme, इन सब का इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस है। ये सब तो करंट अफेयर्स में भी रहा है, पूछना ही होगा अगर तो यूएनडीपी का जो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट है वो पूछेगा, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का आपको नोबेल पीस प्राइज़ पूछेगा, है ना, यूएनईपी का कोई रिपोर्ट पूछेगा। मतलब ज़्यादा संभावना वही है जो आप कवर किए हैं या, या जो करंट अफेयर्स में आप पढ़े हैं, ठीक है। ये सब हेडक्वार्टर्स फिर भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, में भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये कुछ और है, आप वीडियो पॉज करके देख लीजिएगा, हेडक्वार्टर है इसमें क्या ही एक्सप्लेन करूँ मैं। और World Trade Organization, International Organization for Migration. तो ये था आज का वीडियो में, और इस तरह से सेक्शन एच का जो अपना वीडियोज़ है वो फिनिश होता है। आप इसको एक बार एग्ज़ाम से पहले ज़रूर रिवाइज़ कर लीजिएगा, ठीक है। इसके ऊपर मैं हंड्रेड क्वेश्चंस का एक टेस्ट आपके लिए बना रहा हूँ, वो उसको अटेम्प्ट कीजिएगा। इसको पूरा रिवाइज़ करने के बाद बहुत फ़ायदा होगा। इसको पूरा रिवाइज़ करेंगे, करंट अफेयर्स अगेन रिवीजन किया हुआ है तो अच्छी बात है, नहीं किया हुआ है तो करंट अफेयर्स रिवाइज़ कर लेंगे, ठीक है। करंट अफेयर्स के ऊपर मैं एक टेस्ट आपके लिए और लाऊंगा जो कि जनवरी के बाद का होगा। अभी हम लोग हम लोगों ने देखा जुलाई से दिसंबर तक का पिछले साल का, अभी जनवरी ऑनवर्ड्स टेस्ट होगा, ठीक है। तो फिर इसी नोट के साथ मिलते हैं संडे को, आपका इकोनॉमी का टेस्ट है। उसी तरह से जैसे पिछले बार आप लोग अपीयर हुए और आप शेयर किए फीडबैक, उसी तरह से इस बार भी करेंगे, आपको भी बेनिफिट होगा और मैं भी आपको सही से गाइडेंस दे पाऊँगा। ओके देन, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और पढ़ाई करते रहिए। Thank you.